नमस्कार दोस्तो हमारी यूटूब चैनल में आपका कबार फिर से स्वागत है और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि 2023 के अंदर अगर आप शे किलो वोट का सुलर सिस्टम लगाना चाते हैं तब आप कितना खर्चा आ सकता है अगर आप शे किलो वोट के पैनल अपने पुराने इंवर्टर के उपर लगाना चाते हैं तो कितना खर्चा आएगा फ्रेस नियो सिस्टम लेते हैं तो कितना खर्चा आएगा यह सभी जानकारी इस वीडियो के अंदर होने वाली है तो यहाँ पर अगर आप अपने पुराने सिस्टम के उपर 6 किलो वोट क solar system सही रहेगा अगर इससे कम power consumption रहती है यानि कि 20-25 unit के अराउंड रहती है तब आप 5kv की तरफ जाएए अगर इससे ज्यादा रहती है तो इससे बड़ी system की तरफ जाएए तभी आपको उसका पूरा-पूरा फाइदा मिलेगा अधरवाइस आप सोचेंगे कि आपके पैसे वेस्ट हो गए हैं तो यहाँ पर मैं आपको बदा दू को अगर आप अपने पूराने system के उपर 6kv के पैनल लगाना चाते हैं तो आपके पास में कम से कम 8 battery का inverter होना बहुत ही जरूरी है तबी आप 6kv के अराउंड पैनल लगा सकते हैं तो यहाँ पर 6kv के पैनल की प्रा 80,000 रुपे में और monopruck half cut मिलेंगे आपको 2,10,000 रुपे में और bifacial की बात करें तो वो आपको मिलने वाले हैं लगबग 2,24,000 रुपे में तो तीनों ही टेक्नलोजी अपने पनी जगन सही है जिसका budget अच्छा है वो bifacial या monopruck के तरफ जाए जिसका budget कम है वो poly की तरफ ज ज्यादा लगाने पड़ते हैं इसके लिए आपको ज्यादा space की जूरुत पड़ती है ज्यादा stand और wiring वगरे की जूरुत पड़ती है इस बात को भी आपको ध्यार में रखना चाहिए तो यहां पर अगर आपके पास में 620 रुपे है और इसके अलावा भी आपका खर्चा हो जाएगा stand और वाइरिंग का वहोगा लगबग 40,000 रुपे तो solar panel, controller और वाइरिंग वगरे का कोश्ट मिलाकर आपको देना पड़ेगा लगबग 2,40,000 रुपे यानि की धाई लाग का अगर आपका बजट है आप पुराने सिस्टम के ऊपर अपने 6 किल वोट तक की solar panel ल देन आप 6 किल वोट का solar system लेजिए जिसके अंदर आपको 7.5 kv के inverter का यूज़ कर रहा है जो की 8 से 10 बैंटर के अंदर आता है अगर आपको बैक अप जदे चाहिए 10 बैंटरी वाला लेजिए अगर आपका काम कम बैंटरी से तल जाता है आप 8 बैंटरी वाला लेजिए और यहाँ पर 7.5 kv का जो inverter है वो आपको अपर कंपनी के अंदर मिल जाता है लगबग 65,000 रुपे में हालांकि 65,000 रुपे में अल्मुष्ट सभी कंपनी में ही आपको मिल जाता है 65,000 रुपे की रेंज के अंदर सभी कंपनी के अंदर MP3 Technology का ही 7.5 kv का inverter मिल जाता है तो मार्केट में आप किसी भी दूसरी कंपनी का ले सकते हैं सिर्फ आपको चेक करना है कि 7.5 kv के inverter के उपर 7.5 kv के पैनल वो सपोर्ट करना चाहिए काफी कंपनीों के inverter आपको देखने को मिलेंगे जो की 7.5 kv के हैं लेकिन जो पैनल कपास्टी है उनकी वो 5 kv के आराउंड तो वो यूजलेंस है वो मत लीजिए इससे आपका नुकसान है क्योंकि इन फूचर आप उसके उपर पैनल नहीं बढ़ा पाएंगे तो यहां पर सबसे पहले आपको देखना है कि जिस कंपनी का inverter लेते हैं उसके उपर आप जितने वी रेटिंग है उसकी उतने ही पैनल ल का यहां पर हम मीनिमम कोश्ट मान के चल रहे हैं यहां पर अगर आप मोटा मोटी आपका इस सिस्टम को लगाने का खर्चा आजाएगा च्यार लाख पांच हजार रुपे और यहां पर अगर आप अपग्रेड कर देते हैं पैनल को यानि की मोनो प्रक टेक्नलोजी के अग देने पढ़ेंगे यहां पर आपके उपर है कि आप कौन से सिस्टम की तरफ जाते हैं तो यहां पर आप इसके उपर 6 किलोट के पैनल लगा सकते हैं 6 किलोट का लोड भी चला सकते हैं लेकिन यहां पर इस सिस्टम के साथ में एक दिक्कत यह है कि आपको बैंटरिया इतनी जहां पर इतना लोड आपको चलाना पड़ता है लेकिन रात को आपको बैकप की जरूरत ही नहीं है तो आप इतनी सारी बैंटरियां लगा देंगे तो आपके वैसे ही पैसे वैस्ट जाने वाले हैं तो इसका सबसे बड़िया सुल्यूशन आपको मिलता है Transformer Less Technology के अंदर तो यहां पर Cellcronic Company के अंदर Magnum Series के अंदर 5.5 किलोवोट का inverter आता है और यह 48 वोल्ट के उपर operate होता है यानि कि सिर्फ 4 बैंटरियों पे ही आपका काम चल जाता है और इसके उपर आप 5 किलोवोट से भी अधिक लोड बड़ी ही राम से चला सकते है और सिर्फ 4 बैंटरिया लगानी पड़ती है और इसके अंदर आपको काफी फीचर भी मिलते है डिस्पले भी देखने को मिलती है और जो इसकी कोष्ट है वो इसी कारण थोड़ी सी एक्स्ट्रा हो जाती है ये इनवर्टर आपको मिलेगा लगबूट 65,000 रुपे में और इसके उपर 4 बैंटरिया लगाते है तो 60,000 रुपे के आपकी बैंटरी अगर आप यूज करते हैं लिथियम बैंटरी को तो आपका जो सिस्टेम वो कंप्लीटली मैंटेननस फरी हो जाता है और लगबू 15 साल तक आप इसे बिना टैंसन के यूज कर सकते हैं लेकिन यहां पर 60,000 के बजाए फिर आपको एक लाख 30,000 रुपे के अराउंट बैटरी मिलेगी यानि कि 60,000 रुपे और एक्स्टा एड़ कर दीजिए यानि कि फिर से आपका जो सिस्टेम वो चार लाख रुपे में पढ़ेगा लेकिन जो इसकी शिएंची है वो आपके ट्रसफोर्मर वाले सेट अप से कहीं ज्यादा है और इसकी जो लाइफ वो भी उससे ज्यादा है और इसकी कोई भी मंटेंस नहीं है सबसे बड़ी बात यही है और यह स्पेस भी बहुत ही कम लेता है क्योंकि इनवर्टर तो आप अभी आपका कुछ सवाल एस जाब हो तो वीडियो कमेंट करें वीडियो पसंदा आयो तो वीडियो को लाइक करने सेयर करने साथ ही मारे चैनल को सब्सक्राइब करने किसा आप बैल आइकन को जुरूर दमाएं ताकि इसी परकार की वीडियो आपको समय समय पर मिलती रहे थन्यावाद